प्रीविय बाड को लेकर बड़ी ख़वर आ रही है क्वियोटी परखंड के बागमती नदी में दो जगों पर तत्बंड तूट गया अज इसके अलावे तीन जगों पर रिसाव जारी है तत्बंड तूटने के बाद कई गाओं में तेजी से पानी फैल रहा है और अस्थान लोगों के लिए काफी पड़ेसानी की बात हो गई है ग्रामीन ऊपर के अस्थानों पर प्रवेश कर रहा है लेकिन पानी के आप रफ्तार देख सकते है टीवी स्क्रीन पर काफी तेजी से बहाव जारी है डीम डॉक्टर ट्याग राजन एसम लगातार इस पर नजर अस्थानिय लोगों को किस तरह से मदन किया जाए इस पर डीम खुद संग्यान लिये हुए है और लगातार इससे पहले भी विविन जगों का वन इडिक्षन कर लगातार अपडेट अस्थानिय प्रशासन से ले रहते तो इस वक्त की बरी खबर आप टीवी स्क्रीन पर द पान पर थी और यही कारण है क्योटी प्रखंड में अब बाढ़ क्वीत के चपेट में आ गया क्योटी प्रखंड के दो जगों पर बांड तूट गया और तीन जगों पर रिसाव अभी जारी है आज सुबख वो पालपूर में नदी पर बना सुरक्चा तत्मंड तूट इस वज़ा से बाढ़ का पानी कई गाओं में घुश गया साथी प्रखंड के कई गाओं में बांधों पर पानी का भारी दवा बना हुआ है जिसके इलाके में लोग डरे और सामय है लोगों ने प्रसासन से नाओ और प्लास्टिक सेट की मांग की है ताकि उचे अस्थानो पर जाकर सनन ले सके अस्थानिये जास्या देवी ने बताया कि सुभा सुभा बान टूट गया जिससे बागमती नदी का पानी उसके घर में घुश गया ऐसा लगता है जैसे नदी का रुख ही उनके गाओं की ओर आ गया हुए लोग उचे अस्थान पर जाने के तैयारी मे जुट गए हैं वहीं अस्थानिये दुकी चौपाल ने बताया कि पानी तेजी से गाउं में घुस रहा है वे लोग अपने माल मवेशी को लेकर रेलवे लाइन के किनारे जा रहे हैं जब तक पानी नहीं जाएगा तक तक उसी जगह पर उनका आशियाना होगा उन्होंने प् प्रसासन और अस्थानिये प्रसासन लगातार मुस्तेदी से वहां काम करें यह तो बने राई तरवंगा न्यूज एक्सप्रेस पर हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और फेस्बुक पेस को लाइक करें लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए अधर इसमें पानी उनी मतला घुष गेल चैनल को सब्सक्राइब करें अपना पुठापुति गार उर जेकनाई तो गुजारा हो जारा कर वे जब तक पानी पासने होते जब तक हमर्या क्या फार में पानी भीश के लगाई ता बाल बचा के लोगा उंच जगा उंच जगा पर रह भाई के बिवास्ता का रोहल ची या बान टूटी गेला बान टूटी गेला या बान एक धमन कि तिन तिन थमन है टूटा नदी आहिन मुंए भोगल छाती